19 जून 2024 Budhvar के दिन ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष का प्रदोष व्रत है। तो अगर आप व्रत करते हैं अत्यंत ही श्रेष्ठ है। व्रत नहीं भी कर पाते हैं तब भी आपको आज के दिन भगवान शिव माता पार्वती की पूजा प्रदोष काल में जरूर करनी चाहिए। तो आज की वीडियो में आप सुनेंगे बुध प्रदोष व्रत की कथा और वीडियो के अंत में आपको शुभ मुहूर्त और पूजा विधि की भी संपूर्ण जानकारी दी जाएगी। इसके साथ ही कुछ बहुत ही अचूक उपाय शेयर करने वाली हूँ जो बुध प्रदोष के दिन अगर आप करते हैं तो निश्चित ही इस व्रत का संपूर्ण फल भी आपको प्राप्त होगा और आपकी जो भी कामना है वो भी पूरी होगी। और अगर आप व्रत नहीं भी करते हैं तब भी अगर आप ये उपाय करते हैं, इस विधि से पूजा करते हैं तो निश्चित ही आप जिस भी कामना से पूजा करेंगे आपकी वो कामना भगवान शिव की कृपा से जरूर पूरी होती है। तो सबसे पहले आप सुनेंगे बुध प्रदोष व्रत की कथा। बुध प्रदोष व्रत की पौराणिक कथा के अनुसार एक पुरुष था जिसका नया नया विवाह हुआ था। विवाह के दो दिनों के बाद ही उसकी पत्नी मायके चली गई। फिर कुछ दिनों के बाद वो पुरुष अपनी पत्नी को लेने उसके मायके गया। Budhvar को जब वो अपनी पत्नी के साथ लौटने लगा तो ससुराल पक्ष ने उसे रोकने का बड़ा प्रयत्न किया कि विदाई के लिए Budhvar का दिन शुभ नहीं होता, लेकिन वो माना ही नहीं और पत्नी के साथ चल पड़ा। नगर के बाहर पहुंचने पर पत्नी को प्यास लगी। पुरुष लोटा लेकर पानी की तलाश में चल पड़ा। पत्नी एक पेड़ के नीचे बैठ गई और थोड़ी देर के बाद पुरुष जब पानी लेकर वापस लौटा तब उसने देखा कि उसकी पत्नी किसी के साथ हंस हंस कर बातें कर रही है और उसी के लोटे से पानी भी पी रही है। ये देखकर उस आदमी को बड़ा क्रोध आया। वह निकट पहुंचा तो उसके आश्चर्य का कोई ठिकाना ही नहीं रहा, क्योंकि उस आदमी की सूरत उसी की भांति थी। पत्नी भी सोच में पड़ गई कि दोनों में से उसका पति कौन है। दोनों पुरुष झगड़ने लगे, भीड़ इकट्ठी हो गई, सिपाही आ गए। हमशक्ल आदमियों को देखकर वे भी आश्चर्य में पड़ गए। उन्होंने स्त्री से पूछा कि उसका पति कौन है। वह किंकर्तव्य विमूढ़ हो गई। तब वह पुरुष शंकर भगवान से प्रार्थना करने लगा कि हे भगवान, हमारी रक्षा करें। मुझसे बड़ी भूल हुई कि मैंने सास ससुर की बात नहीं मानी और Budhvar को पत्नी को विदा करा लिया। मैं भविष्य में ऐसा कभी नहीं करूंगा। जैसे ही उसकी प्रार्थना पूरी हुई वैसे ही दूसरा आदमी अंतर्ध्यान हो गया। पति पत्नी सकुशल अपने घर पहुंच गए और उस दिन के बाद से पति पत्नी दोनों नियम पूर्वक बुध त्रयोदशी का व्रत धारण करने लगे, यानी कि प्रदोष का व्रत करने लगे। इसलिए बुध त्रयोदशी का व्रत हर मनुष्य को अवश्य करना चाहिए, ऐसा सूत जी कहते हैं। सूत जी कहते हैं कि बुध त्रयोदशी का व्रत करने से, बुध प्रदोष का व्रत करने से सर्व कामनाएं पूर्ण होती हैं। और अब जानते हैं कि त्रयोदशी तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है और प्रदोषकालीन पूजा का शुभ मुहूर्त क्या होगा। तो देखिए, ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि प्रारंभ हो रही है 19 जून Budhvar को सुबह सात बजकर अट्ठाईस मिनट पर और समाप्त होगी 20 जून को, यानी कि गुरुवार के दिन सुबह सात बजकर उनचास मिनट पर। ऐसे में शाम के समय यानी कि संध्या काल में जब प्रदोष काल में त्रयोदशी तिथि व्याप्त होती है उसी दिन प्रदोष का व्रत रखा जाता है। तो इसके अनुसार 19 जून को प्रदोष काल का समय हमें प्राप्त होगा और इसलिए बुध प्रदोष का व्रत 19 जून को रखा जाएगा। और 19 जून को Budhvar के दिन छह शुभ संयोगों का निर्माण हो रहा है। उस दिन सिद्ध योग रहेगा, साध्य योग रहेगा, सर्वार्थ सिद्ध योग बन रहा है, अमृत सिद्ध योग बन रहा है, रवि योग और कैलाश पर शिववास है। इसके अलावा विशाखा नक्षत्र प्रातःकाल से शाम पाँच बजकर तेईस मिनट तक रहेगा और इसके बाद प्रारंभ होगा अनुराधा नक्षत्र, जो कि सर्वाधिक श्रेष्ठ नक्षत्र माना जाता है। 19 जून को पूरे दिन रात्रि अमृत सिद्धि योग और सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा। इस समय में अगर आप पूजा करते हैं, प्रार्थना करते हैं, मंत्रों का जप करते हैं, कोई भी उपाय करते हैं, तो आपकी कामना शीघ्र ही पूर्ण हो जाती है और आपकी पूजा का फल कई गुना होकर प्राप्त होता है। अब बात करें प्रदोषकालीन पूजा के शुभ मुहूर्त के बारे में, तो देखिए छः बजकर पैंतालीस मिनट से उन्नीस जून को छः बजकर पैंतालीस मिनट से रात्रि नौ बजे तक पूजा करने का यानी कि प्रदोषकालीन पूजा करने का शुभ मुहूर्त आपको प्राप्त होगा। तो आप व्रत करें या ना करें, प्रदोष काल के इस शुभ मुहूर्त में भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा जरूर करें। अगर आप प्रदोष का व्रत धारण करते हैं तो आपको सूर्योदय से पहले उठना चाहिए। उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त हो जाइए, फिर स्नान कर लीजिए। आज गंगा जल मिश्रित जल से स्नान करना चाहिए, मतलब जल के पात्र में थोड़ा सा गंगा जल डाल दीजिए, फिर उसके बाद शुद्ध जल से उस पात्र को भरकर फिर उसी से स्नान करना चाहिए। इससे जाने अनजाने में किए गए पाप कर्म समाप्त हो जाते हैं और फिर जो हम पूजा करते हैं उसका फल हमें संपूर्ण रूप से प्राप्त होता है। इसलिए या तो गंगा नदी में स्नान करने का विधान बताया गया है शास्त्रों में, या फिर अगर घर में स्नान कर रहे हैं तो जल में, मतलब जल के पात्र में पहले गंगा जल डालकर फिर उसमें जल डालकर फिर स्नान कीजिए। इसके बाद साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करके पहले भगवान सूर्यदेव को जल देना चाहिए। एक तांबे के पात्र में जल भर लीजिए। आप चाहें तो थोड़ा गंगा जल भी पहले डाल सकते हैं, फिर जल से भर सकते हैं, या फिर सिर्फ शुद्ध जल से भी आप पात्र को भरकर उसमें हल्दी, रोली और अक्षत और अगर उपलब्ध हो फूल तो आप लाल पुष्प भी डाल सकते हैं। इन सभी चीज़ों को भगवान सूर्यदेव के दर्शन करते हुए उन्हें अर्घ्य स्वरूप अर्पित करना चाहिए। इससे हर प्रकार की विघ्न बाधा आपके जीवन से समाप्त होती है। समस्त प्रकार की कामनाएं भगवान सूर्यदेव की कृपा से पूर्ण होती है। इसके बाद अपने घर के मंदिर में आ जाइए। प्रतिदिन जिस प्रकार से आप पूजा करते हैं उसी प्रकार से सभी देवी देवताओं की पूजा कर लीजिए। अपने व्रत का संकल्प ले लीजिए। इसके बाद भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती की विधि विधान से पूजा कीजिए, गणपति की पूजा कीजिए और आप चाहें तो घर के आसपास कोई शिवालय हो, कोई मंदिर हो तो वहाँ भी जाकर पूजा कर सकते हैं। और मान लीजिए कि आप नहीं जा पाते हैं सुबह, तो प्रयास कीजिए कि शाम को आप मंदिर जाकर भगवान शिव की और माता पार्वती की पूजा कर पाएँ। बुध प्रदोष के दिन भगवान शिव को अभिषेक करते हैं तो उस जल में आपको थोड़ी सी साबुत हरी मूंग जरूर डालनी चाहिए। आप चाहें तो शमी के पत्ते, बिल्वपत्र और थोड़ा सा गुड़, अक्षत, ये सभी चीज़ें भी डाल सकते हैं। फिर उसके साथ ही आप साबुत हरी मूंग भी डाल सकते हैं और इन पांचों चीज़ों को एक पात्र में डालकर, एक तांबे के पात्र में डालकर शिवलिंग पर अर्पित करने से हर प्रकार की विघ्न बाधा आपके जीवन से समाप्त हो जाती है। कोई भी कामना हो निश्चित ही पूर्ण होती है। प्रदोष व्रत के दिन भगवान शिव को आप खीर का भोग लगा सकते हैं, अत्यंत श्रेष्ठ होगा। कहा जाता है कि भगवान शिव को जब हम चावल की खीर बनाकर अर्पित करते हैं तो घर में सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है, संतान प्राप्ति में आ रही बाधाएं दूर होती हैं, दाम्पत्य जीवन सुखमय होता है और अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है।
ऐसा कहा जाता है कि मन वांछित फल की प्राप्ति हो जाती है भगवान शिव को खीर का भोग अर्पित करने से। तो आप व्रत करें या ना करें, ये उपाय आप कर सकते हैं। विधि विधान से भगवान शिव की पूजा आराधना करने के बाद प्रदोष काल में जब पूजा करते हैं आप, तो उसी समय आप खीर का भोग भगवान को अर्पित कर सकते हैं। और पूजा पूर्ण करने के बाद प्रसाद स्वरूप इसे आप वितरित कर सकते हैं परिवार के सभी सदस्यों में, दोस्त मित्रों में, बंधुओं में, जो भी आपके आसपास रहते हैं। और हाँ, इसमें से आपको स्वयं भी अवश्य ग्रहण करना चाहिए। भगवान शिव का प्रसाद खाकर ही आपको अपना व्रत खोलना चाहिए। तो भगवान शिव और माता पार्वती की कृपा पाने के लिए, उनकी प्रसन्नता के लिए प्रत्येक मनुष्य को प्रदोष का व्रत अवश्य करना चाहिए। और व्रत नहीं भी कर पाते हैं तो विधि विधान से प्रदोष काल में भगवान शिव और शक्ति की आराधना कीजिए, इससे भी भगवान शिव की कृपा आपको प्राप्त हो जाती है। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए उपयोगी होगी। अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और हाँ, बेल बटन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो भी नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।